नमस्ते दोस्तों, मैं राहुल और आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel IC mantra पर। और आज हम लोग पढ़ेंगे Coding Decoding के टॉप 10 प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। अब ये 10 क्वेश्चंस बिल्कुल मत छोड़ना, चाहे आपको Coding Decoding आती है या फिर नहीं आती है, क्योंकि ये वो बेस्ट क्वेश्चंस हैं जो कि आप अगर प्रैक्टिस करके नहीं गए या फिर आपने कभी भी ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं करे हैं और इस तरह का क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ गया तो आप इनको सॉल्व नहीं कर पाओगे, अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे, ये क्वेश्चन आपके छूट ही जाएंगे, ठीक है। और अगर सिलेक्शन लेना है खासकर CSAT जैसे एग्जाम में, ठीक है, तो एक एक क्वेश्चन, एक एक मार्क्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, इस चीज़ को समझो, ठीक है। तो ये बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं, टॉप क्वेश्चन है Coding and Decoding के, इन क्वेश्चंस को जरूर कर लेना, राइट। और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो, शेयर जरूर करो अपने दोस्तों के साथ, राइट। हमारा CSAT फाउंडेशन कोर्स स्टार्ट हो चुका है, आप ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। ज्वाइन करने के लिए आप इन नंबर्स पर कॉल कर सकते हो या फिर हमें व्हाट्सअप कर सकते हो। इस तरह के नोट्स, राइट, अगर आपको CSAT maths के हैंडमेड नोट्स चाहिए फ्री ऑफ कॉस्ट, तो आप हमारे Telegram से जुड़ सकते हो या फिर हमें व्हाट्सअप कर सकते हो। आ, कौन से वाले नंबर पे व्हाट्सअप करोगे अभी बता देता हूँ मैं। आ, इस वाले नंबर पर आप व्हाट्सअप कर सकते हो, ठीक है, double eight one three eight four eight five eight six पर। क्लियर है बच्चे? अच्छा, एक और इन्फॉर्मेशन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, हम स्टार्ट कर चुके हैं 21 डेज 21 मैराथन और इसकी सेकंड क्लास आज होगी। मैथ्स में आज हम पढ़ेंगे रेशियो और ये क्लास अब डेली हो रही है 9 बजे लाइव। ये लाइव क्लास है, ठीक है, तो लाइव क्लास आके ज्वाइन करो, because live class में अगर कोई डाउट होता है तो आप कमेंट में साथ की साथ पूछ सकते हो, ठीक है। इसलिए हमने लाइव क्लासेस भी स्टार्ट कर दी है। पहली क्लास हो चुकी है, उसमें हम परसेंटेज पढ़ चुके हैं, उस क्लास को एक बार देख लेना और एक दिन में एक चैप्टर कंप्लीट कर देंगे, आराम से आपका CSAT क्वालिफाई हो जाएगा। चलिए तो सीधा अब हम चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पर। देखो फर्स्ट क्वेश्चन जो आया है वो है UPSC CSAT 2020 का क्वेश्चन। इसमें क्या बोला है, A to Z are numbers from 1 to 26। तो ए से लेकर जेड तक जितने भी लेटर्स हैं उन्हें नंबर कर दिया गया है 1 टू 26। G I G H I, G H I का नंबर जो कोडिंग, कोडिंग नंबर हमें दिया है वो 1578 दिया है। डी ई एफ का कोडिंग नंबर दिया है हमें 912। तो ए बी सी का कोडिंग नंबर आपसे पूछा गया है। अब मैं गारंटी ले रहा हूं कि इस क्वेश्चन को अगर आपने कभी अटेम्प्ट नहीं किया है या फिर इस तरह का लॉजिक आपने कभी नहीं पढ़ा है और ये क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ गया तो यार आप इस क्वेश्चन को छोड़कर ही आओगे, क्योंकि इसमें लॉजिक ही कुछ इस तरह का लगाया है, ठीक है। अब ध्यान से समझना कि इस क्वेश्चन में लॉजिक क्या लगा है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन ये यूपीएससी ने बनाया था। तो पहले मैं लिख रहा हूं जी, जी एच आई, तो जी को जी कितने पर होता है, आप बोलोगे सर सेवन पर, एच होता है एट पर, आई होता है नाइन पर, ठीक है। तो यहाँ सेवन एट नाइन आ गया, बट यहाँ अगर हम कोड देखते हैं तो वो है वन फाइव सेवन एट, है ना, दूर तक ऐसा कुछ नहीं है। तो अब क्या कराएं, यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई करो इन सभी को। टू से मल्टीप्लाई किया तो ये कितना आया हमारे पास फोर्टीन, ये आ गया हमारे पास सिक्सटीन और ये हो गया एटीन। तो आप बोलोगे सर फोर्टीन सिक्सटीन एटीन आ गया, अब भी ये कोड नहीं आया है। मतलब यूपीएससी ने ना हद कर दी इस क्वेश्चन को बनाने में। अब उन्होंने क्या करा है, जो ये आपके नंबर्स आए हैं इन नंबर्स का जो फर्स्ट डिजिट है उसको तो एज अ कोड रखा है और इनका जो यूनिट डिजिट है उसको ऐड कर दिया है नेक्स्ट वाले नंबर के फर्स्ट डिजिट में। तो फोर को वन में ऐड किया कितना होगा फाइव, तो यहाँ पर आ जाएगा फाइव। फिर ये सिक्स को वन में ऐड किया कितना आ जाएगा सेवन, तो सेवन को यहाँ रखा कोड के अंदर और लास्ट क्या बचा है एट, देन एट को यहाँ लिखा। तो आपको ये कोड अब मिल गया है वन फाइव सेवन एट। देख रहे हो, है ना, क्या तगड़ा लॉजिक है। तभी मैंने बोला कि ऐसे क्वेश्चंस अगर आपने कभी लाइफ में अटेम्प्ट नहीं करे हैं तो आप नहीं कर पाओगे। नाउ देखो, आ, अब D E F, D E F का भी मैं आपको कोड समझा देता हूं। देखो डी होता है हमारा फोर पर, ई होता है फाइव पर और एफ होता है सिक्स पर। मल्टीप्लाई बाय टू कर दोगे सभी को, मल्टीप्लाई बाय टू किया तो ये होगा एट, पर एट नहीं लिखना है, जीरो एट लिखना है, टू डिजिट्स में लिखना है, क्योंकि फर्स्ट जब हमने कोडिंग बनाई है तो ये भी टू डिजिट्स में ही है। फाइव इंटू टू करोगे ये कितना आएगा टेन, सिक्स इंटू टू करोगे ये कितना आ जाएगा ट्वेल्व। तो अब चलो इसका कोड बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने जीरो लिखा, यहाँ एट प्लस वन करोगे कितना आएगा नाइन, जीरो प्लस वन करोगे कितना आएगा वन, और देन यहाँ पर आ जाएगा टू। तो इसका कोड है नाइन वन टू, है ना, जीरो को नहीं लिखेंगे तो नाइन वन टू इसका कोड आ गया। तो अब हम same as A B C का कोड बना लेंगे, ठीक है। तो अब हम ए बी सी का कोड बना लेंगे, तो ये होगा ए बी सी, ये हो गया one two and three, multiply by करोगे कितने से, टू से, है ना। लॉजिक अब हमें पता है कितना आएगा जीरो टू, कितना आएगा जीरो फोर, कितना आएगा जीरो सिक्स। तो यहाँ लिखा जीरो, टू को जीरो में ऐड करोगे टू, फोर को जीरो में ऐड करोगे फोर, और लास्ट में क्या बच गया सिक्स। तो हमारा आंसर आएगा टू फोर सिक्स। ऑप्शन डी क्या है हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो लेवल देख रहे हो लॉजिक का, इसलिए बहुत अच्छे क्वेश्चन है, ध्यान से समझते चलना बस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि होटल को, है ना, ये UPPCS CSAT 2022 का क्वेश्चन है। होटल को कोड किया जाता है थ्री हंड्रेड, तो हॉस्टल को क्या कोड किया जाएगा? ये इजी क्वेश्चन है, इसको हम आराम से बना सकते हैं, इतना लेंदी ये क्वेश्चन नहीं है जितना हमने फर्स्ट क्वेश्चन किया है। तो H O T E L, होटल कोडिंग करोगे तो एच होता है कितने पर, आठ पर, ओ होता है हमारा पंद्रह पर, टी होता है ट्वेंटी पर, ई होता है फाइव पर, एल होता है हमारा ट्वेल्व पर, ठीक है। तो एट प्लस ट्वेल्व हो गया ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी फोर्टी और फिफ्टीन प्लस फाइव भी ट्वेंटी हुआ, कितना आ गया सिक्सटी। तो सिक्सटी इसका सम आ रहा है, बट यहाँ कितना दिया गया है थ्री हंड्रेड, तो कितने से मल्टीप्लाई करोगे फाइव से, कितना आ जाएगा ये थ्री हंड्रेड आ जाएगा। ऐसे ही हम लिखते हैं हॉस्टल, हॉस्टल और हॉस्टल का अगर हम सम निकालेंगे तो एच हुआ एट पर, जी ओ हो गया हमारा फिफ्टीन पर, एस हो गया नाइनटीन पर, टी हो गया ट्वेंटी पर, ई हो गया फाइव पर और एल हो जाएगा हमारा ट्वेल्व पर। ये नंबर्स तो याद होंगे ही ना सभी को। ऐड करोगे तो कितना आएगा सेवेंटी नाइन। अब देखो यहाँ कितने से मल्टीप्लाई किया था फाइव से, तो आप यहाँ भी क्या करोगे फाइव से मल्टीप्लाई करने जाओगे, बट ये गलत हो जाएगा, ठीक है। मान लो अगर वो ऑप्शन दे देता फाइव से मल्टीप्लाई कर कर, तो हमें ऑप्शन ही नहीं मिलता। तो यहाँ एक्चुअल में जो ये मल्टीप्लाई किया गया है फाइव से, अब इस चीज़ को समझना, जो ये फाइव से मल्टीप्लाई किया गया, ये फाइव से मल्टीप्लीकेशन नहीं है, ये है नंबर ऑफ डिजिट से मल्टीप्लाई, या नंबर ऑफ डिजिट से बोलेंगे हम, नंबर ऑफ लेटर बोलेंगे, डिजिट से नहीं बोलेंगे। तो नंबर ऑफ लेटर्स कितने हैं यहाँ पर, एक दो तीन चार पाँच, तो इसमें देखो कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, तो यहाँ पर छः से मल्टीप्लाई करोगे और आंसर आएगा फोर सेवेंटी फोर। ऑप्शन ए क्या होगा हमारा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए क्या होगा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए ना मूव करें नेक्स्ट पर। नेक्स्ट भी हमारा UPPCS CSAT 2023 का क्वेश्चन है। इसमें बोला गया है कि एलसी को कोड किया गया है सिक्स, टीई को कोड किया गया है टेन, तो A D B D sorry P D, P D को क्या कोड किया जाएगा। ये भी बहुत क्लासिक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को भी करने में आपको टाइम लगता। देखो अगर हम बात करें एलसी की, एलसी तो एल कितने पर होता है, एल होता है बारह पर, तो यहां लिखा हमने बारह minus two multiply by C कितने पर होता है, तीन पर, तो यहां हो गया तीन। तो इन्होंने बेसिकली क्या किया है कि फर्स्ट लेटर का प्लेस वैल्यू ली है, मतलब एल कितने पर आता है बारह, तो उसको बारह लिखा, और जो बारह में से माइनस कर दिया है जो ये दूसरा लेटर है इसके ट्वाइस से, इसके दुगने से, ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा हमारा छह आ जाएगा। ऐसे ही अगर मैं बात करूं टी ई की, तो टी कितने पर है ट्वेंटी पर, माइनस क्या करेंगे, two times of E, E कितने पर होता है, फाइव पर, तो बीस में से दस गया तो कितना बच गया, दस, तो यहाँ आप देखोगे दस मिलेगा आपको। तो अगर हम पी डी की बात करें तो पी होता है सोलह पर और इसमें से मल्टी माइनस करेंगे टू मल्टीप्लाई बाय फोर, क्योंकि डी होता है फोर पर, सोलह में से आठ गया, कितना बचा आठ। ऑप्शन बी क्या होगा हमारा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए ना मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें बोला गया in a certain code express is coded 92, feeling is coded 44, then emotion हमें बताना है। छत्तीसगढ़ सी सेट 2022 का क्वेश्चन है। अब देखो माइंड में ये चीज़ मत लाना कि सर ये क्वेश्चन तो छत्तीसगढ़ पीसीएस में आया है तो हमारे एग्जाम में तो नहीं आएगा। नहीं, देखो क्वेश्चन मूव करते हैं। छत्तीसगढ़ वाले जो क्वेश्चंस देते हैं वो यूपीएससी में से उठाकर दे देंगे, कभी यूपीएससी में वो क्वेश्चन आया होगा, है ना। यूपीपीसीएस वालों ने देखा यार ये क्वेश्चन छत्तीसगढ़ में आया हुआ है और क्वेश्चन बहुत अच्छा है, तो वो यूपीपीसीएस में उठाकर दे देंगे। तो क्वेश्चन मूव करते रहते हैं, नए क्वेश्चन कम बनते हैं। ठीक है, 80% चांसेस ये होते हैं कि वो क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में आए हुए होते हैं। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर करो। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो या यूपीपीसीएस की तैयारी कर रहे हो तो यूपीएससी के आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो लगाने ही लगाने हैं, साथ में आपको UPPCS, Chhattisgarh PCS, एमपीपीसीएस में जो क्वेश्चंस आए हैं वो भी लगाने होते हैं। ठीक है, और आप इतनी मेहनत मत करो, हम आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं, बट आप छोटी सी मेहनत जरूर कर दो कि सेशन को शेयर जरूर किया करो, सब्सक्राइब करा करो और लाइक किया करो। ये तो बहुत छोटी सी बात है, बस आपको क्लिक करना है घर बैठे हुए। ठीक है, चलो अब हम बात करें कि एक्सप्रेस में क्या करा गया है। देखो एक्सप्रेस की कोडिंग मैं यहीं पर लिख रहा हूँ। ई होता है हमारा फाइव पर, एक्स होता है कितने पर, फोर्टीन पर, पी होता है सॉरी एक्स होगा ट्वेंटी फोर पर, सॉरी एक्स हो जाएगा ट्वेंटी फोर पर, उसके बाद पी होगा सिक्सटीन पर, आर होगा एटीन पर, ई होता है फाइव पर, एस होता है नाइनटीन प्लस नाइनटीन। ठीक है, नाइनटीन प्लस नाइनटीन, तो ई दो बार आया है, ये हो गया हमारे पास कितना, चौबीस प्लस छः करोगे तीस प्लस चालीस, चालीस पचास, है ना, ये तो हो गया हमारा पचास। और अड़तीस को अगर हम देखते हैं तो आठ, एटी एट प्लस में आठ अगर जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा वन ज़ीरो सिक्स, आठ का मतलब अठारह, है ना, मैं तोड़ तोड़ के ऐड करता हूँ। चलो तो ये कितना हो गया एक सौ छः, जबकि यहाँ कितना दिया है नाइन्टी टू दिया है। तो अभी क्या करा करो ना, अभी मतलब इसमें से कोई भी दिमाग मत लगाओ, दोनों नंबर्स के कोडिंग्स कर लो पहले, मतलब सम तो कर लो। अगर मैं यहाँ पे फीलिंग की बात करता हूँ तो फीलिंग का हम यहाँ पर लिख देते हैं, एफ होता है छः पर, फिर ई होगा फाइव, then five, एल होगा बारह पर, आई होगा हमारा नौ पर, एन होगा फोर्टीन पर और जी होगा हमारा सात पर। तो दोनों के सम निकालो सबसे पहले, ठीक है। तो यहाँ देखो चौदह प्लस छः बीस हो गया, दस और दस पाँच और पाँच दस हुआ, तो बीस प्लस दस कितना हो गया तीस, तीस प्लस बारह करोगे तो ये हो जाएगा forty two, forty two plus seven करोगे forty nine, forty nine plus nine करोगे ये हो जाएगा फिफ्टी एट, ठीक है। अब थोड़ा सा दिमाग लगाओ कि लॉजिक लग रहा है तो क्या लग रहा है भाई। यहाँ हमने देखा सर फोर्टी फोर है और यहाँ हमने देखा सर नाइन्टी टू है, तो अगर मैं इसमें से फोर्टी फोर को माइनस करता हूँ जो एक्चुअल में दिया गया है तो कितना कम आ रहा है, ये फोर्टीन कम आ रहा है। और नाइन्टी टू, अगर मैं एक सौ छह में से नाइन्टी टू को माइनस करता हूँ तो वो भी कितना आ रहा है, फोर्टीन कम आ रहा है। मतलब लॉजिक क्या लगाया एग्जामिनर ने, लॉजिक लगाया सर माइनस फोर्टीन करके कोड दिया गया है। ये कितना आएगा नाइन्टी टू, माइनस फोर्टीन करोगे तो ये आ जाएगा फोर एंड फोर फोर्टी फोर। मतलब जो भी सम आया है, जो भी सम आया है उसमें से फोर्टीन को माइनस कर दिया है बस। तो पूछा है इमोशन, तो इमोशन का देखो मैं यहाँ पर कोड कर रहा हूँ, ई होगा हमारा कितने पर, ई पाँच पर, एम होगा तेरह पर, ओ होता है पंद्रह पर, टी होता है बीस पर, आई होता है नौ पर, ओ होता है पंद्रह पर और एन होता है चौदह पर। अब ऐड करते हैं, पाँच प्लस पंद्रह हो गया बीस, बीस प्लस बीस चालीस, चालीस प्लस पंद्रह हो गया हमारे पास पचपन, पचपन और उसके बाद हमारे पास बच गया हमारे पास तेरह प्लस चौदह सत्ताईस, है ना। तो ऐड करोगे तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा दो, और ये हो गया आठ, और प्लस नौ करोगे तो ये हमारे पास आ रहा है नाइन्टी वन, ठीक है, ये आ रहा है हमारे पास नाइन्टी वन, नाइन्टी वन, नाइन्टी वन में से अगर हमने फोर्टीन को माइनस किया, दिखाई दे रहा है आपको ये, ठीक है, माइनस में से अगर हमने फोर्टीन को माइनस किया तो सात और आठ में से गया सेवन, सेवेंटी सेवन हमारा सही आंसर होगा। Option C is a right answer, ठीक है, ऑप्शन सी क्या होगा हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है। तो सम आया था हमारे पास नाइन्टी वन, नाइन्टी वन में से फोर्टी माइनस किया तो seventy seven is right answer. Now next question, ये भी छत्तीसगढ़ सी सेट दो हज़ार बाईस का क्वेश्चन है और ऐसा नहीं है कि दो हज़ार बाईस में ही मुझे छत्तीसगढ़ सी सेट दो हज़ार बाईस में मिला जब मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ढूंढ रहा था, बट ये क्वेश्चन और भी बहुत एग्जाम्स में आ चुका है, ठीक है। ये क्वेश्चन यूपीएससी में भी पूछा जा चुका है, ये क्वेश्चन एसएससी में भी पूछा जा चुका है, ये क्वेश्चन रेलवे में भी पूछा जा चुका है, तो बहुत ही फेमस क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो हमें बोला है कि spring S P R I N G को कोड किया गया है R T O Q Q S H J M O F H. कैसे कोड किया गया है जरा ध्यान से समझना। देखो यहाँ एस के लिए ना दो लेटर लिए गए हैं, अब अगर मैं बात करूं यहाँ एस, और एस कितने पर होता है, उन्नीस पर, तो एस के लिए दो लेटर ले रहा है, कितना ले रहा है, एक ले रहा है आर और एक ले रहा है टी। तो आर होता है अठारह पर, टी होता है बीस पर। तो इसका मतलब है कि सर एस में से एक कम करा और एक जोड़ दिया, तो उसके उसने क्या करा, एस के दो लेटर्स एज अ कोड बना दिए, माइनस वन करके और प्लस वन करके, ठीक है। तो बस अब सीधा हमारा आंसर आ जाएगा। सेम एज हमें मॉडर्न को बनाना है, तो एम होता है तेरह पर, तेरह में से एक घटाओगे कितना आएगा बारह, तेरह में एक जोड़ोगे कितना आएगा चौदह। फिर हम बात करेंगे कितने की, ओ की। ओ होता है पंद्रह पर, पंद्रह में से एक घटाओगे कितना आएगा चौदह, पंद्रह में एक जोड़ोगे कितना आएगा सोलह। तो बारह पर क्या होता है, बारह पर होता है सर एल, चौदह पर होता है एन, देन एन और पी पे सोलह पर होता है पी। तो ज़रा देखो ऐसा कुछ मिल रहा है, एल एम आ गया तो ये गलत होगा, एल एन एन पी आ रहा है, एल एन एन पी आ रहा है, एल एन एन पी, मतलब और भी हमें कोड करना पड़ेगा। डी की बात करें तो डी होता है चार पे, चार में एक घटाओगे तो तीन, चार में एक जोड़ोगे तो कितना पाँच। उसके बाद ई की अगर हम बात करें तो ई होता है हमारा पाँच में, पाँच में एक घटाओगे कितना चार, एक जोड़ोगे तो छः। तो ये हो गया सी, देन ये हो गया हमारा E, then D and F. अब जरा देखो मिल रहा है क्या हमें, सी ई ई, ये तो डबल ई आ गया, गलत हो गया। पी के बाद C D E F, C D E F, ये तो सेम ही जा रहा है अभी तक। देखो आप बोलोगे हाँ सर बिल्कुल सेम जा रहा है, देखो L N N P C E D F बिल्कुल सही जा रहा है, यहाँ से हमें आंसर मिलेगा आगे से। चलो आर होता है अठारह पर, माइनस वन करोगे सत्रह, मतलब क्यू, एफ के बाद क्यू, एफ के बाद क्यू दोनों में आ रहा है, ठीक है। प्लस वन करोगे उन्नीस, मतलब एस, तो क्यू के बाद एस आना चाहिए, ऑप्शन सी क्या होना चाहिए हमारा, बिल्कुल सही आंसर आएगा, ठीक है, ऑप्शन सी। मतलब मेहनत पूरी करवा रहा है, देखो इतना कोड उसने करवा दिया है तुमसे ऑलरेडी, ठीक है। चलिए समझ में आ रहा है ना चीज़ें, कमेंट करके जरूर बताना क्लासेस कैसी लग रही हैं आपको, ठीक है। कमेंट करने में कंजूसी मत किया करो, आपका आउटपुट, आपका कमेंट, आपका सजेशंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, ठीक है, इतना समझो। तो छत्तीसगढ़ पीसीएस सीसेट 2022 का क्वेश्चन है। अगर हम बात करें तो टीम को कोड किया गया है वाई एन, तो देखो टीम को कोड कैसे कर रहा है। अब इसने क्या करा है, दो लेटर्स को लेकर एक लेटर बनाया है। तो देखो टी ई, टी और ई, टी होता है बीस पर, ई होता है पाँच पर, दोनों को जोड़ोगे कितना आएगा पच्चीस, पच्चीस पर क्या होता है वाई।
ऐसे में अगर बात करूं ए एम, ए एम, ए होता है एक पर, एम होता है तेरह पर, तो एक प्लस तेरह करोगे कितना आएगा चौदह, और चौदह पर क्या होता है एन। समझ में आया? तो इस क्वेश्चन में क्या किया गया है, इस क्वेश्चन में दो लेटर्स के प्लेस वैल्यू को ऐड कर कर एक लेटर बनाया गया है, ठीक है। तो हमसे पूछा है भाई लेफ्ट का बताओ जरा, तो L E, L E, L E, L होगा बारह पर, ई होगा कितने पर पंद्रह पर, दोनों को जोड़ोगे कितना बनेगा सत्रह, सत्रह पर क्या होता है क्यू। तो ना तो ये आंसर है ना ही ये आंसर है। एल एफ टी, एफ होता है छः पर, टी होता है बीस पर, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स पर आता है जेड और क्यू जेड ऑप्शन ए, ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। अभी तुम रुको, अभी ये तो थोड़े इजी क्वेश्चंस हैं, अभी और भी अच्छे क्वेश्चंस आएंगे। ये बहुत प्यारा क्वेश्चन, मतलब UPSC CSAT 2019 का क्वेश्चन है। इसमें तुम कितना भी इनको जोड़ लो, कितना भी घटा लो, कितना भी गुना कर लो, आप इस क्वेश्चन को, अगर आपने ऐसा क्वेश्चन कभी नहीं किया है ना लाइफ में, तो आप ये क्वेश्चन या तो गलत करके आने वाले हो या इस क्वेश्चन को आप एग्जाम में छोड़ के आने वाले हो। और छोड़ोगे भी पता है कैसे, पहले इन क्वेश्चन में ये और दिक्कत होती है, इन क्वेश्चन में एक बहुत बड़ी दिक्कत होती है, हम समझते हैं कि कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन आसान है, हम कोशिश करते हैं उन्हें अटेम्प्ट करने के लिए। तो अटेम्प्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, इनको जोड़ेंगे, घटाएंगे, सोचेंगे, मतलब एक क्वेश्चन में हम लोग स्किप नहीं करेंगे इस क्वेश्चन को, क्योंकि भाई हमें पता है ना कोडिंग डिकोडिंग हमें ऐसा लगता है ईजी है। तो आप लोग क्या करोगे, इसको अटेम्प्ट करोगे। अब इन दोनों को जब जोड़ोगे तो टाइम तो लगेगा भाई, मिनिमम मान लो एक मिनट तो लग ही जाएगा ना इन सबको ऐड करने में, राइट। जब ऐड करोगे तो आपको एडिशन मिलेगा नहीं, तो आप इस तरह के क्वेश्चन में तीन से चार मिनट खराब करोगे, और जब तीन से चार मिनट जब खराब कर लोगे तब एक टेंशन बिल्ड होगी एग्जाम में, यार इतना टाइम खराब किया है, ले कुछ ना कुछ टिक कर आता हूँ, कुछ ना कुछ मैं इसमें टिक कर आता हूँ, ठीक है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ऐसे क्वेश्चंस को करना बहुत जरूरी है। अब देखो ये क्वेश्चन में ना तो कोई एडिशन है ना ही कोई सब्ट्रैक्शन है। इस क्वेश्चन में क्या किया गया है, यहाँ आगे जो ये थ्री है ना, ये क्या है, ये है number of number of vowels, और जो ये फोर है ना, ये फोर है number of number of consonant. तो अब देखो मैनेजर्स में वोवल्स कितने आए, ए ए ई, तीन वोवल्स हैं तो तीन आ गया है, और सब कंसोनेंट होंगे कितने हैं, एक दो तीन चार, राइट। ऐसे देखो डायरेक्टर, डायरेक्टर में वोवल्स कितने हैं, आई है, ई है और ओ है, तो थ्री, और कंसोनेंट बचे होंगे एक दो तीन चार पाँच। सेम असिस्टेंट में होगा, तो स्टाफ में तुमसे पूछा गया है, स्टाफ में वोवल ए है केवल, तो ये कितना हो जाएगा वन, और कितने लेटर्स और बच गए हैं चार, चार के चार क्या है कंसोनेंट, तो फोर्टीन, फोर्टीन क्या होगा हमारा option number C is a right answer हो जाएगा।
ठीक है, चलिए मूव करें नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये क्वेश्चन भी बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, ठीक है। अब आपको लगेगा सर देखो ई, ई तो पाँच पर ही होता है तो यहाँ पाँच ही लिखा गया है। और होटल, होटल की अगर हम बात करें तो सर ये हो जाएगा हमारे पास आठ, पंद्रह, बीस, ई होता है पाँच प्लस एल, एल मतलब बारह, बारह, तो ये हो गया सिक्सटी। तो आप बोलोगे सर यहाँ ई पाँच पर होता है, यहाँ तो कुछ लॉजिक नहीं लगा, और यहाँ सिक्सटी आना चाहिए तो ये बारह आ गया, तो लॉजिक लगा है। अब लॉजिक क्या लगा है देखो, जब वो नंबर ऑफ है ना, जब वो नंबर ऑफ लेटर से मल्टीप्लाई कर सकता है, जैसे कि यहाँ देखो, यहाँ आप समझने की जरा कोशिश करना कि यहाँ पर कहाँ गया भाई क्वेश्चन, यहाँ पर, यहाँ पर नंबर ऑफ लेटर से क्या किया था, मल्टीप्लाई, तो नंबर ऑफ लेटर से डिवाइड भी तो कर सकता है। बोलो नंबर ऑफ लेटर से डिवाइड नहीं कर सकता? बिल्कुल कर सकता है भाई। तो यहाँ उसने क्या है, क्या किया है, ई कितने लेटर है, एक, तो यहाँ एक से डिवाइड किया गया है। होटल में कितने लेटर्स हैं, पाँच लेटर हैं, तो इसको पाँच से डिवाइड करेगा, कितना आ गया, बारह। तो जब मल्टीप्लाई कर सकता है तो इतना भी सोचो कि डिवाइड भी कर सकता है, ठीक है। तो अगर हम एल ए एम बी की बात करें तो अब एल हो गया बारह, एक, तेरह और दो, पच्चीस, पच्चीस प्लस तीन अट्ठाईस। कितने लेटर्स हैं इसके अंदर, चार लेटर हैं, चार से डिवाइड करोगे कितना आ जाएगा, सात। ऑप्शन सी क्या होगा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब ये एक क्वेश्चन मैं होमवर्क दे रहा हूं, एक क्वेश्चन तो बनता है, इसमें तुम दिमाग लगाओ। ये क्वेश्चन है तुम लोगों के लिए होमवर्क। होमवर्क अगर आंसर नहीं कर पाते हो, सॉल्व नहीं कर पाते हो, तो इसका आंसर मिलेगा Telegram Rahul Sharma study glows पर, या फिर आप लोग टेलीग्राम यूज़ नहीं करते हो या फिर आपको टेलीग्राम में नहीं मिल पाता है तो आप व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कर कर, ठीक है, बस मैसेज कर देना और इसका स्क्रीनशॉट भेज देना, आपको इसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। साथ में ये जो पीडीएफ है, ये सारी पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी विद सॉल्यूशन, ठीक है। क्लियर है बच्चे? चलिए, और अगर आप हमारा सीसैट का बैच ज्वाइन करना चाहते हो तो आप ज्वाइन कर सकते हो विद क्वालिटी एजुकेशन, क्योंकि मैंने देखा है यार सीसैट लोग बहुत हल्के में लेते हैं, उनको ऐसा लगता है अरे सीसैट तो निकल जाएगा, और जब हल्के में लेते हैं ना तो सीसैट की वजह से ही प्रीलिम्स रह जाता है। बहुत सारे मैं ऐसे स्टूडेंट देख रहा हूँ जिनके दो हज़ार बाईस में प्रीलिम्स निकल गया था, मेंस वो लिखने गए थे, बट ना तो दो हज़ार तेईस में वो प्रीलिम्स निकाल पाए, ना ही दो हज़ार चौबीस में निकाल पाए, और क्या रहा, केवल और केवल सीसैट की वजह से। हमें लगता है केवल तैंतीस मार्क्स ही तो लेने हैं, तैंतीस परसेंट मार्क्स ही तो ले लें, ले लेंगे, बट नहीं लिए जा रहे। इस चीज़ को समझो। हिंदी मीडियम में जो स्टूडेंट है उन्हें ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो रही है इस चीज़ में, राइट। तो आप ये कर सकते हो, ऑफलाइन भी आप मुखर्जी नगर में ज्वाइन कर सकते हो अगर आसपास अगर आप रहते हो तो।
ऑनलाइन के लिए आप हमें इस नंबर पे कांटेक्ट करोगे तो आपको ये सी सेट का बैच ज्वाइन आप कर सकते हो। चलिए तो बाय बाय, टेक केयर। एक इंफॉर्मेशन और, 9 बजे लाइव जरूर मिलिए मैथ्स की क्लास में, रेशो कंप्लीट करेंगे, इंपॉर्टेंट चैप्टर है।